श्रीशिवायनमस्तूभ्यम, हर हर महादेव। छठे दिवस की श्री नारद शिवमहापुराण की कथा में गुरुजी ने एक बहुत ही सुंदर सा उपाय बताया है। जिन भी लड़का और लड़की का शादी विवाह नहीं हो रहा है उनको छोटा सा एक उपाय करना है। उपाय किस प्रकार से करना है वो ध्यान से समझिएगा। आपको कब करना है पहले ये समझिए। आपको जो है सोमवार की अष्टमी के दिन इस उपाय को करना है। आप लोगों को पता होगा कि सोमवार की अष्टमी साल में 4 से 5 बार ही आती है, तो सोमवार की जो अष्टमी आएगी उस दिन आपको इस उपाय को करना है। उपाय किस प्रकार से करना है उस चीज़ के लिए आपको चाहिए थोड़ी सी पिसी हुई हल्दी। थोड़ी सी पिसी हुई हल्दी आपको ले लेना है। सोमवार के अष्टमी के दिन अशोक सुंदरी वाली जगह जो मेरे स्क्रीन पे आप देख रहे हैं, अशोक सुंदरी वाली जो जगह होती है शिवलिंग पे, वहाँ पे आपको 7 बिंदी लगा देना है हल्दी के। उसके बाद भगवान से आप प्रार्थना करें, आप अपना नाम गोत्र बोलें। उसके बाद अपने दोनों हथेली पे थोड़ा थोड़ा वहीं से बिंदी जो लगी हुई है हथेली पे लगा के अपने घर आ जाए। जिस घर में, जिस रूम में, कक्ष में आप सोते हैं, उस कक्ष में आप उस बिंदी को हाथ का जो है छाप वो अपने कक्ष में लगा ले। महादेव की ऐसी कृपा होगी कि 3 से 4 महीने के अंदर में जिनका शादी नहीं हो रहा उनका शादी मंगल विवाह हो जाएगा। आशा करता हूं कि वीडियो आप लोगों को उपयोगी लगी होगी, तो कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखिएगा।